दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ आरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस व अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के पर्यावरण और पारिस्थितिकी खंड के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है जैव विविधता यानी biodiversity से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के अंतर्गत जैव विविधता से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक। पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवांशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है कैसे? तो याद रखिएगा दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवांशिक विविधता का रख रखाव इन सीटू संरक्षण यानी स्वस्थानीय संरक्षण के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, ट्रैफिक मिशन यह सुनिश्चित करता है कि वन्य पादपों और जंतुओं के व्यापार से खतरा न हो, किसको? तो प्रकृति के संरक्षण को। और देखिए, ट्रैफिक की स्थापना वर्ष 1976 में की गई थी। ये किसका रणनीतिक गठबंधन है? तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड और आई you C N यानी International Union for Conservation of Nature का रणनीतिक गठबंधन है, जिसकी स्थापना 1976 में की गई थी। अगला प्रश्न है, जैव विविधता को किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है? तो किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणियों के आधार पर जैव विविधता को परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है, जैव विविधता अल्फा, बीटा और गामा नामक श्रेणियों में विभाजित की जाती है। ये विभाजन 1960 में किया था किसने? तो याद रखिएगा व्हिटेकर ने। दोस्तों, जैव विविधता अल्फा, बीटा और गामा नामक श्रेणियों में विभाजित की जाती है। 1960 में ये विभाजन व्हिटेकर ने किया था। अगला प्रश्न है, जैव विविधता मापने का वो गणितीय सूचकांक जो एक स्थानीय स्तर पर किसी समुदाय आवासीय क्षेत्र में माध्य प्रजाति विविधता को दर्शाता है, तो इसको अल्फा सूचकांक कहते हैं। जैव विविधता मापने का वह गणितीय सूचकांक जो स्थानीय और क्षेत्रीय विविधता का अनुपात है, इसको बीटा सूचकांक कहते हैं। और जैव विविधता का वह सूचकांक जो किसी भूदृश्य यानी लैंडस्केप की संपूर्ण विविधता को दर्शाता है, उसको गामा सूचकांक कहते हैं। अगला प्रश्न है कि जैव विविधता का अर्थ क्या है, आपको बताना है। तो एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप और जंतुओं की विविधता को जैव विविधता कहते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है? तो पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन। अगला प्रश्न है, आनुवांशिक जाति समुदाय और पारितंत्र के स्तर पर विभिन्न प्रकार के कार्य करके पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन करती है क्या? तो जैव विविधता। जैव विविधता के विनाश का कारण क्या है? तो जीवों के प्राकृतिक आवासों की कमी, पर्यावरणीय प्रदूषण और वनों का नाश, ये सभी जैव विविधता के विनाश के कारण हैं। लेकिन इनमें सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो ये प्रश्न भी पूछा गया है कि जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण क्या है? तो प्राकृतिक आवासीय विनाश ये जैव विविधता के विनाश का प्रमुख कारण है। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधनों के दोहन और औद्योगिक उत्पादन और नगरीकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्राकृतिक वास का विनाश किया जा रहा है, जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण है किसके लिए? तो ये जैव विविधता के ह्रास के लिए। अगला प्रश्न है, जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो प्राकृतिक वास का विनाश। और जैव विविधता के कम होने का मुख्य कारण क्या है? तो आवासीय विनाश जैव विविधता के कम होने का मुख्य कारण है। एक और प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा, प्रतिवर्ष 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने दशक 2011 से 2020 को घोषित किया है क्या? तो ये जैव विविधता का दशक घोषित किया गया है। भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं क्या? तो वैश्विक तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग, आवास का विखंडन और विदेशी जाति का संक्रमण, ये भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, जैव विविधता के लिए बड़ा खतरा क्या है? तो प्राकृतिक आवासों और वनस्पति का विन्यास और झूम खेती, ये सभी जैव विविधता के विनाश के लिए खतरे हैं। अगला प्रश्न है, देश के पूर्वी और उत्तर पूर्वी हिस्सों में ये खेती प्रचलित है, जो कि खेती का अवैज्ञानिक तरीका है, तो ये है झूम खेती। जैव विविधता हॉट स्पॉट स्थलों में शामिल है क्या? तो याद रखिएगा, पूर्वी हिमालय ये जैव विविधता के हॉट स्पॉट स्थल यानी तप्त स्थल में शामिल है। अगला प्रश्न है, जैव विविधता हॉट स्पॉट केवल उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में ही नहीं बल्कि अन्य कहाँ पाए जाते हैं? तो ये उच्च अक्षांशीय प्रदेशों में भी पाए जाते हैं। एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में चार जैव विविधता हॉट स्पॉट स्थल हैं, ये कौन-कौन से हैं? तो याद रखिएगा, पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, म्यांमार भारत सीमा और सुंडालैंड, ये भारत के चार जैव विविधता हॉट स्पॉट या biodiversity हॉट स्पॉट हैं।
अगला प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और भारत म्यांमार सीमा क्षेत्र भाग हैं किसके? तो ये सुंडालैंड के भाग हैं। अगला प्रश्न है, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, थार का रेगिस्तान तथा बंगाल की खाड़ी में संतृप्त क्षेत्र कौन सा है? तो ये है पश्चिमी घाट। अगला प्रश्न है, गंगा का मैदान, ट्रांस हिमालय, पश्चिमी घाट और मध्य भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? तो याद रखिएगा पश्चिमी घाट इनमें सर्वाधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, जैव विविधता के संदर्भ में भारत में अंडमान निकोबार द्वीप समूह, गंगा का मैदान और मध्य भारत में से वह क्षेत्र जिसे हॉट स्पॉट माना जाता है, तो ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। हॉट स्पॉट शब्दों का प्रयोग सबसे पहले 1988 में किसने किया था? तो याद रखिएगा नॉर्मन मायर्स ने सबसे पहले हॉट स्पॉट या तप्त स्थल शब्द का प्रयोग किया था। हॉट स्पॉट की परिभाषा क्या है? तो जहाँ पर जातियों की पर्याप्तता और स्थानीय जातियों की अधिकता पाई जाती है, लेकिन साथ ही इन जीव जातियों के अस्तित्व पर निरंतर संकट बना हुआ है, वो क्षेत्र हॉट स्पॉट कहलाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? तो सिकोया है। और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी जाती है कितने वर्ष से? तो 50 वर्ष से जब कोई प्रजाति अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी जाती है तो उसे विलुप्त माना जाता है। अगला प्रश्न है, किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी है? तो बड़े आकार वाला शरीर, संकुचित कर्मता यानी निच और आनुवांशिक भिन्नता की कमी, ये किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी है। अगला प्रश्न, किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो व्यापक निच जो है ये प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है। संकुचित निच या कर्मता ये किसी प्रजाति के विलोपन के उत्तरदायी कारकों में है। अगला प्रश्न है, प्रकृति और प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ यानी IUCN द्वारा विलुप्त के कगार पर खड़े संकटग्रस्त पौधों और पशु जातियों की सूचियों को शामिल किया जाता है किसमें? तो रेड डाटा बुक में। रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट जो है इसका प्रकाशन कौन करता है या इसे संबंधित संगठन कौन है? तो ये है IUCN। अगला प्रश्न है, प्राणी समूह जो संकटापन्न प्रजातियों के संग संवर्ग में आता है, तो महान भारतीय सारंग यानी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, कस्तूरी मृग, लाल पांडा और एशियाई वन्य गधा, ये सभी संकटापन्न जातियों के अंतर्गत आते हैं। अगला है सोन चिरैया या महान भारतीय सारंग, साइबेरियन सारस और सिलेटी टिटहरी, ये संकटग्रस्त श्रेणी में, कस्तूरी मृग संकटग्रस्त श्रेणी में और एशियाई वन्य गधा संकट के नज़दीक श्रेणी में, जबकि लाल पांडा शामिल है तो लाल पांडा संकटग्रस्त श्रेणी में शामिल है।
Golden oriole, great Indian bustard, Indian fantail pigeon और इंडियन सनबर्ड भारतीय पक्षियों में सर्वाधिक संकटापन्न किस्म है किसकी? तो इंडियन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यानी सोन चिरैया सर्वाधिक संकटापन्न है। अगला प्रश्न है, यद्यपि भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है लेकिन पक्षियों की संख्या तेजी से घट रही है, क्यों? तो पक्षियों के वास स्थान पर बड़े पैमाने पर कटौती हुई है। कीटनाशक, रासायनिक उर्वरक और मच्छर भगाने वाली दवाओं का बड़े पैमाने पर उपयोग हुआ है, इसलिए पक्षियों की संख्या में तेजी से गिरावट हुई है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में जैव विविधता के ह्रास का कारण नहीं है, तो बंजर भूमि का वनीकरण ये जैव विविधता के ह्रास का कारण नहीं है। अगला है, सड़कों का विस्तार, नगरीकरण और झूम कृषि उत्तरदायी हैं किसके लिए? तो जैव विविधता की कमी या ह्रास के लिए सड़कों का विस्तार, नगरीकरण और झूम कृषि ये सभी उत्तरदायी हैं। अगला प्रश्न है 1975 में ये भारत का अभिन्न अंग बन गया था, इसे वनस्पति शास्त्रियों का स्वर्ग माना जाता है, तो किस राज्य को? तो ये सिक्किम को। पूर्वी हिमालय के हॉट स्पॉट क्षेत्र में आता है कौन सा राज्य? तो सिक्किम आता है। और अगला प्रश्न है कि जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति जिस एक की स्थापना करने में निहित है वो क्या है? तो ये बायोस्फीयर रिजर्व या जीवमंडल नीचे स्थापित किया जाना। इसके अंतर्गत जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण की ये इसमें रणनीति होती है। अगला प्रश्न है, जैव विविधता संरक्षण की सबसे महत्वपूर्ण रणनीति क्या है? तो जैवमंडल रिजर्व है। वह स्थल जो वनस्पति संरक्षण के लिए इन सीटू नहीं है, तो वानस्पतिक उद्यान यानी बोटेनिकल गार्डन ये वनस्पति संरक्षण की स्वस्थानीय पद्धति नहीं है। अगला प्रश्न है, क्रायो बैंक या एक्स सीटू संरक्षण के लिए जो गैस सामान्यतः प्रयोग में होती लाई जाती है, ये नाइट्रोजन गैस है। वनस्पतियों और जानवरों की विलुप्त पाए प्रजातियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास से पृथक कहाँ किया जाता है? तो बाह्य स्थानीय संरक्षण या एक्स सीटू संरक्षण के द्वारा। बाह्य वासन या एक्स सीटू संरक्षण की रणनीति का उदाहरण क्या है? तो जीन बैंक, ऊतक संवर्धन केंद्र, वनस्पतिक उद्यान, एक्वेरियम और चिड़ियाघर ये एक्स सीटू कंजर्वेशन के प्रमुख उदाहरण हैं। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो याद रखिएगा, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। अगला प्रश्न है, गहरे समुद्र, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, कोरल रीफ तथा मरुस्थल में वो पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें प्रजाति विविधता काफ़ी अधिक होती है, तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन और कोरल रीफ में।
उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का मुख्य विस्तार पाया जाता है कहाँ? तो 10 डिग्री उत्तरी तथा 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का मुख्य विस्तार पाया जाता है। अगला है, इन क्षेत्रों में पादप और प्राणियों के विकास और वृद्धि के लिए अनुकूलतम दशाएं पाई जाती हैं क्योंकि इसमें वर्ष भर रहता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वर्ष भर उच्च वर्षा और तापमान पाया जाता है। अगला प्रश्न है, किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले जीवों की संख्या और उनकी विविधता को क्या कहा जाता है? तो इसे जैव विविधता कहते हैं। अगला प्रश्न, असत्य कथन बताना है तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जात विविधता में वृद्धि होती है, ये आपका गलत है क्योंकि भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, ध्रुवों की ओर बढ़ने पर जातीय और जैव विविधता में कमी आती है। अगला है, प्राणियों और पादपों की जातियों की अधिकतम विविधता मिलती है कहाँ पर? तो उष्णकटिबंध के आर्द्र वनों में। सत्य कथन आपको बताना है तो उष्णकटिबंध शीतोष्ण क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं, बिल्कुल सही है। विशालतम जैव विविधता अमेजनी वर्षा वनों में पाई जाती है, सही है। और जात विविधता शीतोष्ण क्षेत्रों से ध्रुवों की ओर घटती जाती है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, शांत घाटी कश्मीर, सूरमा घाटी और फूलों की घाटी में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है कहाँ पर? शांत घाटी में। शांत घाटी अवस्थित है केरल में। साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य में आती है? तो केरल में। फूलों की घाटी या जो वैली ऑफ फ्लावर्स ये कहाँ पर? उत्तराखंड में। आर्द्र क्षेत्रों में जिन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है तो चिल्का झील, लोकटक झील, केवलादेव और बुलर झील ये ऐसे आर्द्र क्षेत्र हैं जिनको रामसर का दर्जा प्राप्त है। अगला प्रश्न है, रामसर सूची अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों की सूची है। इस सूची में वर्तमान में भारत के कुल कितने स्थल शामिल हैं? तो उनचास स्थल। रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत रामसर स्थल है तो ये भोज आर्द्र स्थल ये रामसर स्थल है। रामसर सम्मेलन संरक्षण से संबंधित था किसके? नम भूमि या आर्द्र भूमियों के। वेटलैंड दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष दो फरवरी को। विश्व वेटलैंड दिवस 2022 का मुख्य थीम क्या था? तो लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्र भूमि कार्रवाई। भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है तो ये गुजरात में। और बिहार का प्रथम रामसर क्षेत्र कहाँ है? कबरताल आर्द्र भूमि बेगूसराय में। अगला प्रश्न है, जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र है तो आनुवांशिक विभिन्नता का क्षेत्र। अगला प्रश्न है, प्रवाल विरंजन या प्रवालों का रंग हटना ये सबसे अधिक प्रभावी कारक है किसका? तो सागरी जल के सामान्य तापमान में वृद्धि से प्रवाल विरंजन होता है। प्रवाल विरंजन समुद्री तापमान और अम्लता में वृद्धि, वैश्विक उष्मन सहित पर्यावरण दबाव के कारण होता है, जिससे सहजीवी शैवाल का मोचन और साथ ही घटित होती है क्या? तो प्रवालों की मृत्यु।
जिनमें प्रवाल भित्तियां हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कच्छ की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी में प्रवाल भित्तियां हैं। अगला प्रश्न है, सबसे पहले biodiversity शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो वाल्टर जी रोसेन, जो कि कीट वैज्ञानिक थे, इन्होंने सबसे पहले biodiversity शब्द का प्रयोग किया था। जैव विविधता जिन माध्यमों द्वारा मानव अस्तित्व का आधार बनी है, तो मृदा निर्माण, मृदा अपरदन की रोकथाम, अपशिष्ट का पुनर्चक्रण और सस्य परागण, इन सभी के द्वारा जैव विविधता मानव अस्तित्व का आधार बनी हुई है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2011 से 2020 के लिए कौन सा दशक मनाया गया? तो जैव विविधता दशक। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity कहाँ पर स्थित है? जामनगर, गुजरात में। और पारिस्थितिक तंत्रों की जैव विविधता की बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है क्या? पोषण स्तरों की कम संख्या। पारिस्थितिकी तंत्र होता है तो ये एक गतिकी और खुला तंत्र होता है। हिमालय पर्वत प्रदेश जाति विविधता की दृष्टि से अत्यंत समृद्ध है। इस समृद्धि के लिए जो कारण सबसे उपयुक्त हैं वो क्या है? तो ये कारण है कि ये विभिन्न जीव भौगोलिक क्षेत्रों का संगम है। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया था? तो दिसंबर 2002 में। भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण कब स्थापित किया गया? तो 2003 में चेन्नई तमिलनाडु में जैव विविधता अधिनियम के आधार पर भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण गठित किया गया था। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण भारत में कृषि संरक्षण में सहायक है। क्यों? क्योंकि ये जैव चोरी को रोकता है और देसी और परंपरागत आनुवंशिक संसाधनों का संरक्षण करता है। एनबीए की अनुशंसा के बिना आनुवंशिक या जैविक संसाधनों से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार के लिए आवेदन नहीं किया जाएगा। अगला प्रश्न और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है, सी बकथोर्न के विश्वव्यापी मार्केट की बड़ी संभावनाएं हैं। इस पेड़ के बेर में विटामिन और पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं। चंगेज खान ने इसका प्रयोग अपनी सेना की ऊर्जस्विता को उन्नत करने के लिए किया था। रूसी कॉस्मोनॉटों ने इसके तेल को कॉस्मिक विकिरण से बचाव के लिए किया था। और भारत में ये पौधा कहाँ पाया जाता है? तो भारत में ये पौधा लद्दाख में पाया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के अंतर्गत biodiversity यानी जैव विविधता से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं, आप इनको अच्छे से तैयार कर लीजिए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।